अस्सलाम वालेकुम, I am Aqsa, आप देख रहे हैं GFPP। हमारे programme health and beauty segments में आज का हमारा टॉपिक है मेडिकेटेड HydraFacial। इस सिलसिले में आज हमने इनवाइट किया है एक बार फिर से डॉक्टर सरफराज अहमद मुगल को। So first of all once again welcome sir.
Thank you so much Aqsa.
Most welcome sir. जैसा कि आजकल हर ज़ुबान पर HydraFacial का तज़किरा है, तो इस सिलसिले में आज हमें डॉक्टर सरफराज बताएंगे कि मेडिकेटेड HydraFacial बेसिकली है क्या।
अच्छा अक्सा, बड़ा अच्छा टॉपिक आज का डिस्कशन के लिए है।
जी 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 सर।
<clears throat> बेसिकली HydraFacial दो तरह के हैं, जब एक रूटीन वाला और एक मेडिकेटेड।
जी।
रूटीन वाला आपको मिलेगा इधर पार्लर्स में, सैलून्स में या छोटे मोटे सेंटर्स में। तो हमने जो इंट्रोड्यूस करवाया that is medicated HydraFacial। उसमें हम जो स्टेप्स हैं मैं आपसे शेयर करूंगा। नंबर वन क्लिनजिंग होती है, उसके बाद एक्सफोलिएशन होती है, फिर हाइड्रेशन होती है। और इसके लिए जो हम सीरम्स यूज़ करते हैं वो इम्पोर्टेड हैं और कोरियन हैं।
तो जो सर आम फेशियल है जो डिफरेंट पार्लर्स में यूज़ हो रहा है उसमें और HydraFacial में क्या फ़र्क है सर?
अच्छा, इसमें मेडिकेटेड HydraFacial में हम डिफरेंट जो टेक्निक्स हैं वो यूज़ करते हैं और कोशिश करते हैं जो स्किन की लेयर्स हैं हम उस हिसाब से उसका हमारे जो डर्माटोलॉजिस्ट हैं वो उसको असेस करती हैं और बताती हैं कि इस जो पेशेंट में किस तरह का HydraFacial चाहिए। जैसे एंटी एजिंग है, एंटी रिंकल्स है, और बाज़ ऐसे लोग हैं जिनको बहुत सारे डार्क स्पॉट आते हैं उनके लिए हैं, और एक्नी के लिए है।
जी। जी सर।
तो वो हमारे सिक्स टाइप्स के मेडिकेटेड HydraFacials हैं।
ठीक है सर, अमूमी तासुर है लोगों का कि HydraFacial बहुत महंगा प्रोसीजर है, तो क्या ये बात सच है?
आ, नहीं, ऐसा भी नहीं है। उसमें आ, हम जो यूज़ करते हैं उसकी कास्ट हमने बहुत ज़्यादा रिड्यूस करवाई हुई है, क्योंकि इसके ऊपर हम जो आगे आपने देखा होगा जिससे हम HydraFacial करते हैं उसके आगे कॉटेज लगता है।
जी। ठीक है।
तो हर पेशेंट के लिए हम दो कॉटेज लहदा यूज़ करते हैं, जो पूरी चीक्स के लिए हैं और कुछ डेड एरिया ये वाले जैसे एंगल्स हैं वहाँ पे हम छोटी टिप यूज़ करते हैं।
जी सर। ठीक हो गया।
तो उससे जो ये वाले एरिया है वो भी हम एड्रेस करते हैं और इसके साथ जो सीरम्स हैं वो भी हम यूज़ करते हैं इम्पोर्टेड, और वो भी मेडिकेटेड है, इसलिए हम इसको मेडिकेटेड HydraFacial कहते हैं।
ठीक। ठीक है। ओके। और सर इसके असरात कितने देर पा हैं? मतलब ये एक सेशन रिक्वायर्ड होता है, दो सेशन होते हैं, और इसके कितनी देर तक इसका रिज़ल्ट रहता है?
अच्छा, इसके <clears throat> मुतल्लिक डिफरेंट किस्म की टेक्निक्स हैं जो हम अकॉर्डिंगली पेशेंट को गाइड करते हैं।
जी।
अगर आप जस्ट एंटी एजिंग करवाना है और एंटी रिंकल्स, तो उसके लिए आपको डेढ़ से दो माह सफिशेंट टाइम है, क्योंकि ये एज की वजह से चेंजेस आ रही हैं या एक, एक वो लोग जो बाहर हॉट क्लाइमेट में काम करते हैं उनकी जो स्किन है ख़राब होती है, पिगमेंटेशन आती है और डेड स्किन आती है, तो उसके लिए हम रिकमेंड करते हैं डेढ़ से दो माह बाद वो एक दफ़ा ज़रूर लिया करें।
और ये प्रोसीजर कितने मिनट्स का होता है? 45 मिनट्स, वन आवर, इसका टाइमिंग क्या है?
अच्छा, वो वो जो रूटीन में लोग करते हैं वो एक्चुअली वो करते हैं कि वाइटनिंग। उसमें क्या करते हैं, आपने देखा होगा कि उन्होंने एक पाउडर बनाया होता है जिसमें हल्का सा स्टीराइड होता है, ब्लीच होती है और वो ऊपर पेस्ट लगाते हैं, जिससे आपको इमीडिएट ग्लो तो मिलती है दो तीन घंटे के लिए, लेकिन एक्चुअली वो हमारी जो स्किन है उसको थिन करता है, पतला करता है।
जी जी। जी।
और हमारे पास जब पेशेंट आते हैं बहुत सारे, तो वो उनकी स्किन के अंदर खून की नालियाँ जो है ना वो भी नज़र आ रही होती हैं। जब हम पूछते हैं तो वो वही कहते हैं जी हम दो तीन हफ़्ते बाद HydraFacial करवा रहे हैं।
ठीक है।
तो एक्चुअली दो तीन हफ़्ते बाद नहीं करवाना चाहिए, ये डेढ़ से दो माह बाद करवाना चाहिए।
तो सर आप साथ साथ हमारे नाज़रीन को ये भी बताते चलें कि आपके पास कौन सी टेक्निक्स और टेक्नोलॉजीज़ हैं HydraFacial के लिए।
हमारे पास जो दुनिया की बेस्ट वन मशीन है वो है जिसके साथ हम HydraFacial with derma abrasions use करते हैं और हर पेशेंट के लिए जो कॉटेज है हम लहदा यूज़ करते हैं और उसके साथ जो उसके सीरम्स हैं उन भी हम वो हिसाब से सिलेक्ट करते हैं कि इस पर्टिकुलर पेशेंट में या क्लाइंट में हमने कौन से सीरम में यूज़ करते हैं।
जी। ठीक हो गया।
और उसके साथ हम उसको बाद में एल एल टी एक लेज़र थेरापी है वो देते हैं। एक मास्क हम यूज़ करते हैं। रूटीन में मार मार्केट में मास्क जो है दो सौ का भी मिलता है, जो हम यूज़ करते हैं पंद्रह सौ का मास्क है।
ठीक हो गया।
वो स्पेनिश है और वो आपकी फेस को रिजुविनेट करता है, हाइड्रेट करता है। और जो एल एल टी है हमारी लेज़र थेरापी, तो उससे क्या है जी, ये जो फेस की खून की नालियाँ हैं उनको एक्टिवेट करता है, तो उससे जो ब्लड सप्लाई है वो बढ़ती है।
जी। ओके। ठीक।
और जो लिम्फेटिक ड्रेनेज है, जो हमारे जिसको हम कह लें कि फेस के अंदर जो जितने टॉक्सिन्स हैं या गंदे ऐसे केमिकल हैं जो हमारी बॉडी सेहत के लिए या अपना ये कह लें कि फेस की स्किन के लिए डैमेज करते हैं, नुकसानदेह हैं, तो उनको अब्ज़ॉर्ब ज़्यादा करता है। तो अल्टीमेटली आपको लॉन्ग लास्टिंग ग्लो मिलती है। ये जो स्किन के टेक्सचर है ये बेहतर होता है, जो फाइन लाइन्स है वो ख़त्म होती हैं। और जो पार्लर में या हम पार्लर को डिस्करेज नहीं करते हैं, लेकिन हम ये चाहते हैं कि वो वहाँ पे क्वालिफाइड स्टाफ हो, उनको ट्रेनिंग दें और वो ट्रेनिंग के बाद ये डिसाइड करें कि इस पेशेंट को हमने कौन सा HydraFacial देना है।
Okay, thank you so much sir. जी नाजरीन, तो जैसा कि डॉक्टर सरफराज ने HydraFacial से रिलेटेड इतना कुछ एक्सप्लेन किया, हम उम्मीद करते हैं ये सब बातें आपके लिए भी बहुत कारआमद होंगी। तो हमें दीजिए इजाज़त, देखते रहिए GFPP। आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट प्रोग्राम में। अल्लाह हाफिज़।